हेलो एट क्लास, आज हमारा टॉपिक है विकास के आधार पर संसाधन, या यूँ कहें विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन। इससे पहले हमने डिस्कस किया था संसाधन को, संसाधन के प्रकार को। हमने जाना था कि संसाधन तीन प्रकार के होते हैं, प्राकृतिक संसाधन, मानव निर्मित संसाधन, मानव संसाधन। हमने इन तीनों को डिस्कस किया था। अब बात करते हैं प्राकृतिक संसाधन, नेचुरल रिसोर्सेज। तो हमने इनका क्लासिफिकेशन किया तो हमने पाया कि ये चार प्रकार के होते हैं। इन चारों के बारे में हमने थोड़ा डिस्कस किया था। तो आज हमारा टॉपिक है level of development and use, विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन। तो आज हम इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे आपके साथ और हम जानेंगे कि level of development and use, विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं। तो आज का टॉपिक है विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन। बात करते हैं डेवलपमेंट एंड यूज़ की, तो हम कहेंगे on the basis of development and use resources can be classified into two groups. Means विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन को दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला भाग है एक्चुअल रिसोर्सेज और दूसरा है आपका पोटेंशियल रिसोर्सेज। मीन्स फर्स्ट है आपका वास्तविक संसाधन एक्चुअल रिसोर्सेज एंड सेकंड है आपका संभाव्य संसाधन पोटेंशियल रिसोर्सेज। बात करते हैं एक्चुअल रिसोर्सेज की, तो जो कि वास्तविक संसाधन है, जिसके नाम से ही स्पष्ट है कि वास्तविक संसाधन वे संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है। तो ये वो कौन से संसाधन जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है वो क्या होते हैं आपके वास्तविक संसाधन कहलाते हैं। और इन संसाधनों का जो एक्चुअल रिसोर्सेज है इनका इस समय उपयोग किया जा रहा है। किनका? एक्चुअल रिसोर्सेज का अभी प्रयोग किया जा रहा है। अब जब हमें इनकी मात्रा ज्ञात होती है तो हमें ये भी ज्ञात हो जाता है कि ये कितने सालों तक रहेंगे। तो क्लियर हो गया कि वास्तविक संसाधन वे संसाधन हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है और इन संसाधनों का इस समय उपयोग किया जा रहा है और इनकी मात्रा हमें ज्ञात है, इसलिए हमें ये भी ज्ञात है कि ये कितने सालों तक रहेंगे। तो इसके एग्जाम्पल हैं कोयला, पेट्रोल, ईंधन, ये सब क्या हैं? वास्तविक संसाधन है। तो इन्हें हम क्या कहेंगे? वास्तविक संसाधन कहेंगे। अब आपका सेकंड है पोटेंशियल रिसोर्सेज, संभाव्य संसाधन। जैसे कि नाम से हल्का हम जान पा रहे हैं कि जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं हो सकती, मीन्स संभाव्य संसाधन सिर्फ संभावना की जा सकती है लेकिन हमें इनकी मात्रा ज्ञात नहीं हो सकती और इस समय इनका प्रयोग नहीं किया जा रहा है। इन संसाधनों का उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। ऐसी संभावना है कि जो पोटेंशियल रिसोर्सेस है, इनका उपयोग इन फ्यूचर भविष्य में किया जा सकता है और ऐसी उम्मीद भी की जा सकती है कि जो पोटेंशियल रिसोर्सेज हैं कि आने वाले समय में, जो आने वाला फ्यूचर में, आने वाले समय में इनकी क्षमता को हम टेक्नोलॉजी और इन चीज़ों का इस्तेमाल करके इनकी क्षमता को बढ़ा सकते हैं और बढ़ाया जा सकता है और इनका और अच्छा यूज़ हम कर सकते हैं। तो ये तो थे आपके पोटेंशियल रिसोर्सेज, संभावित संसाधन। अब तो आपको क्लियर हो गया कि विकास के आधार पर, विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, actual resources and potential resources. Actual resources वो हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात है और इन संसाधनों का इस समय उपयोग किया जा रहा है और इनकी मात्रा ज्ञात होने से हमें ये भी ज्ञात पता चल जाता है, ज्ञात हो जाता है कि ये कितने सालों तक रहेंगे। और इसके एग्जाम्पल क्या हैं, पेट्रोल, ईंधन, कोयला, ये सब इसके सब क्या हैं, वास्तविक संसाधन के संसाधन हैं, एक्चुअल रिसोर्सेज हैं। अब बात करते हैं पोटेंशियल की, तो पोटेंशियल रिसोर्सेज वो हैं, संभावित संसाधन वे हैं जिनकी मात्रा ज्ञात नहीं हो सकती और इस समय इनका उपयोग नहीं किया जा, जा रहा है। इन संसाधनों का उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। ऐसी संभावना है कि हम इन, इन संसाधनों का प्रयोग भविष्य में करेंगे। तो ये क्या है आपके संभाव्य संसाधन। तो हमारा अगला टॉपिक है उत्पत्ति उदय के आधार पर संसाधन, based on their origin means उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के हैं। अब हमारा अगला टॉपिक ये है, हम जानेंगे कि उत्पत्ति या उदय के आधार पर या ओरिजिन के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं। Based on their origin resources can be abiotic and biotic, means दो प्रकार के होते हैं, उत्पत्ति और उदय के आधार पर भी जो हमारे रिसोर्सेस हैं उनको हमने दो भागों में बांटा है, अबायोटिक एंड बायोटिक। तो अबायोटिक मीन्स अजैव और बायोटिक मीन्स जैव। तो हम कह सकते हैं कि उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों को अजैव और जैव दो संसाधनों में बांटा गया है। अजैव और अजैव दो भागों में बांटा गया है। अजैव संसाधन निर्जीव वस्तुएं हैं, होती हैं। अजैव संसाधन वो होते हैं जो जिनमें निर्जीव वस्तुएं होती हैं, जैसे मृदा, चट्टानें, खनिज। और जबकि जैव संसाधन वो हैं जो सजीव होते हैं। जैव संसाधन कौन कौन से हैं? जो सजीव होते हैं, जैसे पौधे और जीव जंतु। तो ये क्या है आपके जैव संसाधन है। तो आप हमने जाना कि उत्पत्ति और उदय के आधार पर संसाधन दो प्रकार के होते हैं, अजैव और जैव, अबायोटिक एंड बायोटिक। और अबायोटिक संसाधन वो हैं या अबायोटिक रिसोर्सेस वो हैं जो जो क्या है, नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग है, जैसे फॉर एग्जांपल मृदा, चट्टाने एंड खनिज। और जैव रिसोर्सेज वो हैं जो लिविंग हैं, जो सजीव हैं, पौधे, पेड़ पौधे और जंतु। तो हमने आज जाना कि विकास और उपयोग के आधार पर संसाधन को दो भागों में बांटा गया है, actual resources and potential resources. और फिर उसके बाद हमने अपना अगला टॉपिक लिया था उत्पत्ति और उदय के आधार पर भी संसाधन को दो भागों में विभाजित किया गया है, अजैव और जैव, बायोटिक एंड अबायोटिक। तो ये दो भागों में इन्हें डिवाइड किया गया है। तो आज हमने दो दो टॉपिक्स को लिया और क्लियर किया। तो कल हम आगे के जो दो टॉपिक हैं उन पर डिस्कशन करेंगे।